पवित्र दिवस है, Srila Isvara Puri का तिरुभाव दिवस है, तो उनकी याद में हम तिरुभाव भजन गाएंगे। <clears throat> तो जहाँ आचार्य ठाकुर है वहाँ ईश्वरपुरी ठाकुर बोलेंगे। जी अनिलो प्रेम धन करुणा प्रचुर, हिना प्रभु को था गिला ईश्वरपुरी ठाकुर। कहाँ मोरा स्वरूप रूप कहाँ सनातन, कहाँ दास रघुनाथ पतित पावन, कहाँ मोरा भट जुग कहाँ कबीराज। एक काल को था गिला गोरा नटराज, पाषाण कोटिबो माथा अनाले पशिबो। गौरांग गुणेर निधि कोथा गेले पाबो। से सब संगीरा संगे जे कैलो बिलास, से संग न पाइया कांदे नरोत्तम दास।
जय वैष्णव ठाकुर वैष्णव ठाकुर वैष्णव ठाकुर, जय वैष्णव ठाकुर। जय वैष्णव ठाकुर वैष्णव ठाकुर वैष्णव ठाकुर, जय वैष्णव ठाकुर। नितय गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। Srila Isvara Puri तिरुभाव तिथि महामहोत्सव की, श्रील प्रभुपाद की। इस भजन के जो शब्द हैं वो इस प्रकार से हैं। जे अनिलो प्रेम धन करुणा प्रचुर, जो प्रेम धन लेकर के आए थे, हैं, क्यों लाए थे? प्रचुर करुणा, बहुत करुणा हम्म, के कारण प्रेम धन लेकर के आए थे। हेना प्रभु को था गेला ईश्वरपुरी ठाकुर, तो ईश्वरपुरी ठाकुर कहाँ चले गए? कहाँ मोरा स्वरूप रूप, कहाँ सनातन, कहाँ मेरे स्वरूप दामोदर गोस्वामी है, कहाँ रूप गोस्वामी है, कहाँ सनातन गोस्वामी है, कहाँ दास रघुनाथ पतित पावन, पतितों को पवित्र करने वाले रघुनाथ दास गोस्वामी कहाँ हैं, कहाँ मोरा भट्ट जोग, भट्ट जोग गोपाल भट्ट गोस्वामी और रघुनाथ भट्ट गोस्वामी कहाँ गए, कहाँ कविराज, कविराज कृष्णदास कविराज कहाँ गए, एक काले कोथा गेला गोरा नटराज, गोरा नटराज गौरांग महाप्रभु एक काले यानी अनायास कहाँ चले गए। पाषाणे कुटिबो माथा, अपने माथे को मैं पत्थर में फोड़ूं, अनले पसीबो अथवा अग्नि में प्रवेश करूं। गौरांग गुणेर निधि कोथा गेले पावो, गुणों के जो समुद्र हैं श्री गौरांग किस प्रकार से मैं प्राप्त करूं। से सब संगीरा संगे जे कैलो विलास, तो जितने संगी थे उन्होंने भगवान के संग विलास किया। से संग ना पाइया कांदे नरोत्तम दास, तो नरोत्तम दास उनका संग ना प्राप्त करके रोते हैं। तो बहुत ही पवित्र दिन है आज Srila Isvara Puri के तिरोभाव का। और एक बात और समझना है कि इनका हमारे वैष्णव कैलेंडर में आविर्भाव नहीं आता, तो साल में केवल एक ही दिन हम उनको याद करते हैं। हम्म? और दूसरी बात ये भी समझना है कि आचार्यों का जो तिरोभाव आविर्भाव दिवस होता है उस दिन उनकी कृपा का जो है प्रत्यक्ष द्वार खुला है। हम्म? हम्म? साक्षात उनकी कृपा का द्वार खुला है। अन्यथा हमें कृपा प्राप्त होती है गुरु परंपरा के द्वारा।
है ना। तो गुरु परंपरा के द्वारा कृपा प्राप्त होती है, लेकिन ऐसे दिनों में उनकी कृपा डायरेक्ट प्रत्यक्ष हमें प्राप्त होती है अगर हम उनके बारे में कुछ सुनते हैं या सुनाते हैं। हम्म? और फिर ये कौन है? चैतन्य महाप्रभु के गुरु हैं। हम्म? समझो, हम्म? चैतन्य महाप्रभु के गुरु। और गुरु कृपा करें तो चैतन्य फिर हैं, क्या करेंगे? उनको कृपा करनी पड़ेगी, उनके गुरु हैं। <laughs> तो भगवान अगर शिष्य बनते हैं तो भी पूरे शिष्य बनते हैं, फिर आधे हाँ, शिष्य नहीं बनते, सौ परसेंट शिष्य बनते हैं, पूर्ण समर्पण। तो भगवान जो है, यद्यपि उनका कोई गुरु नहीं है, लेकिन जब किसी को गुरु धारण करते हैं और शिष्य बनते हैं तो फिर आधे शिष्य या हाँ, नब्बे परसेंट निन्यानवे परसेंट शिष्य नहीं बनते, सौ परसेंट शिष्य बनते हैं। तो ऐसा जो है इनका हाँ जो है आज अवसर है, बहुत बड़ा अवसर है कि भगवान के गुरु की कृपा प्राप्त कर लें। है? तो भगवान के गुरु की कृपा मिल गई तो फिर तो भगवान हाँ, बंध गए, कृपा करने के लिए बंध गए, है ना। फिर भगवान को करनी पड़ेगी कृपा, है ना। तो हम सुनेंगे उनके विषय में। तो चैतन्य भागवत में ईश्वरपुरी का जो वर्णन है वो समय आता है जिस समय श्री चैतन्य नवद्वीप में अभी भक्ति प्रकट नहीं कर रहे हैं, अभी कीर्तन हाँ, का जो है प्रकाश नहीं कर रहे हैं, और भक्तों को बहुत कष्ट भी मिल रहा है, हाँ, क्योंकि जो पाखंडी लोग हैं वो भक्तों की निंदा करते हैं, उनके कीर्तन की निंदा करते हैं, और भगवान सब कुछ देखते हैं, भगवान सब कुछ जानते हैं, ये उनके कार्य में देर जरूर है, अंधेर नहीं होती है लेकिन देर जरूर होती है। तो देर देर करते हैं भगवान। <laughs> तो भगवान जो है अध्यापन का कार्य करते हैं, हा? शिक्षक हैं, हा? और क्या सिखाते हैं? व्याकरण सिखाते हैं, हा? उनके बहुत से विद्यार्थी हैं, वो विद्यार्थी बहुत भाग्यशाली हैं जिनको भगवान हाँ, अपना प्रत्यक्ष संग देते हैं, हाँ, शिक्षा देते हैं। तो श्री विश्वम्भर प्रभु, इनका नाम विश्वम्भर है, चैतन्य नाम तो बाद में पड़ा है ना, संन्यास के समय इनको चैतन्य नाम प्राप्त हुआ था, तो चौबीस वर्ष की अवस्था में। तो अभी विश्वम्भर, हाँ, निमाई पंडित या विश्वम्भर, हाँ, यही नाम है इनके। तो विश्वम्भर प्रभु विद्या अध्ययन में आनंद ले रहे हैं और माता शची का आनंद बढ़ा रहे हैं। इसी समय ईश्वरपुरी अति गुप्त वेश धारण करके नवद्वीप में आए। अभी नवद्वीप में आए तो <clears throat> Shri Chaitanya से नहीं मिले, हम्म? गुप्त वेश धारण करके आए तो गुप्त वेश धारण करने का मतलब ये है कि कोई पहचान नहीं सकता है देख करके कि ये वैष्णव है। कोई नहीं पहचान सकता देख करके कि ये वैष्णव है, है ना? तो गुप्त वेश धारण करके आए और वेशभूषा को देखकर भक्ति के साधक हैं या ज्ञान योग साधक हैं ये पता नहीं चलता। सन्यासी हैं लेकिन ये वैष्णव सन्यासी हैं या मायावादी सन्यासी हैं ये पता नहीं चलता। हाँ, कृष्ण रस में परम बेहबल रहते हैं, कृष्ण के रस में परम बेहबल रहते हैं और इस कृष्ण के रस में वे जो है जानते भी नहीं कि कहाँ जा रहे हैं, कहाँ चल रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, इनको ये भी पता नहीं, कृष्ण ही चलाते हैं। हम्म? तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, <clears throat> Krishna कहते हैं निवसिष्यसि मयि एव अत ऊर्ध्वं न संशया, कि तुम मुझ में ही निवास करोगे, है, मुझ में मन लगाओ, मुझ में बुद्धि लगाओ। मयि एव मन आधत्स्व मयि बुद्धिम निवेशय, अपने मन को मुझ में प्रवेश करा दो, अपनी बुद्धि को भी मुझ में प्रवेश करा दो, तो फिर तुम मुझ में ही निवास करोगे, इसमें कोई संशय नहीं। तो ईश्वरपुरी कैसे हैं? हम्म? इसी प्रकार के हैं। हम्म? मन और बुद्धि कृष्ण में लगा हुआ है तो उनका शरीर भी कृष्ण में ही है और कृष्ण ही उनके शरीर को चला रहे हैं, है ना। और कहाँ पर पहुँचे कोई नहीं जानता, कहाँ पर पहुँचेंगे, कहाँ जाएंगे कोई नहीं जानता, इनको ही पता नहीं। और कहाँ पर पहुँचे? <clears throat> Shri Krishna के एकांत प्रिय भक्त थे, हाँ, परम दयालु थे। इनके इस वेश में कोई पहचान नहीं सका। भ्रमण करते हुए देव योग से अद्वैत प्रभु के घर में आ गए, अद्वैताचार्य के घर में आ गए। हम्म, हम्म। ये जो है मतलब बहुत आश्चर्य, एक परम वैष्णव जो है एक परम वैष्णव के घर में आ जाए। परम वैष्णव तो दुर्लभ है, समहात्मा सुदुर्लभा, हाँ, तो वो दुर्लभ महात्मा, दुर्लभ नहीं सुदुर्लभ महात्मा, एक ईश्वरपुरी है और एक अद्वैताचार्य सुदुर्लभ महात्मा। तो वो जो है मिलन हो जाए एक महात्मा का दूसरे महात्मा से, सुदुर्लभ महात्मा का, हाँ, सुदुर्लभ महात्मा से मिलन हो जाए, हाँ, उस समय तो मोबाइल था ही नहीं, मोबाइल नहीं था कि आप कहाँ हैं, हम यहाँ हैं, आ जाइए, इधर है, हम इधर है, हैं, इस रास्ते से आइए, उधर रास्ते से, कुछ नहीं है, मोबाइल तो है ही नहीं। तो कृष्ण ही जो है कनेक्ट करते हैं, कृष्ण ही उनके मोबाइल हैं, हम्म, तो कृष्ण ही जो है मिला रहे हैं। तो अद्वैताचार्य के घर में कैसे आ गए, इनको ही कुछ पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, अद्वैताचार्य को ही पता नहीं है कि कौन आ रहा है इनके घर में। तो अद्वैताचार्य के घर में आ गए। अद्वैत प्रभु बैठकर सेवा भजन कर रहे थे, अभी पूजा कर रहे हैं अद्वैताचार्य। वहाँ उनके आगे जाकर बड़े संकुचित होकर पुरी जी बैठ गए, संकुचित होकर बैठ गए, हाँ, बड़े लज्जित हो रहे हैं कि मैं यहाँ पूजा में बड़ा बाधा बन करके आ गया, यहाँ तो पूजा हो रही है भगवान की, अब अगर ये मुझे देखेंगे तो इनकी पूजा में बाधा पड़ेगी, तो मेरा जो है बड़ा दोष बन रहा है कि मैं इनकी पूजा में बाधा डाल रहा हूँ। तो ईश्वरपुरी जो है बड़े संकुचित होकर के वो जो है वहाँ पर बैठ गए कि इनकी पूजा में बाधा ना पड़े।
लेकिन वैष्णव का तेज वैष्णव से छिपा नहीं रहता। हुँ? ये परम वैष्णव है, वो भी परम वैष्णव है। तो एक दूसरे से जो है, एक दूसरे का तेज छिपा नहीं रहा। तो बार बार अद्वैत इनकी तरफ देखने लगे। अब पूजा कर रहे हैं लेकिन ध्यान कहाँ है? इधर है, ध्यान इधर है, है ना। तो अद्वैताचार्य का ध्यान जो है बार बार इधर जा रहा है, है ना। तो ये उसी प्रकार की घटना है जैसे भरत महाराज थे। तो भरत महाराज पूजा पाठ करते थे वन में, लेकिन ध्यान हरण की तरफ जाता था। लेकिन हरण की तरफ ध्यान जाता था तो वो तो भौतिक आ सकती है, वो भौतिक आ सकती है, क्योंकि हरण है, वो एक जो है पशु है। लेकिन अद्वैताचार्य का ध्यान जा रहा है ईश्वरपुरी की तरफ, तो ईश्वरपुरी कौन है? परम वैष्णव है। तो कोई अंतर नहीं। हुँ? अगर पूजा कर रहे हैं लेकिन आ, आप भगवान की किसी और लीला का ध्यान कर रहे हैं या भगवान के किसी भक्त का ध्यान कर रहे हैं तो कोई अंतर नहीं है, वो आसक्ति जो है दिव्य है। तो अद्वैताचार्य का जो है अब ध्यान पूजा में नहीं लग रहा है, ईश्वरपुरी की तरफ बार बार ध्यान जाता है, तो बार बार सोच रहे हैं, लेकिन पूजा के कारण बात नहीं कर रहे हैं। हम्म? पूजा की विधि यही है कि बात नहीं करना है, लेकिन साथ साथ हाँ ये भी है कि ध्यान बार बार जा रहा है। लेकिन ईश्वरपुरी नहीं चाहते कि पूजा को बंद करें, तो अद्वैताचार्य जो है पूजा भी करते जा रहे हैं। कृष्ण रसे परम बेवल महाशय, एकांत कृष्णेर प्रिय अति दयामय। तान वेशे ताने के हो चिन्हिते न पारे, दैवे गिया उठिले न अद्वैत मंदिरे। जेखाने अद्वैत सेवा करे न बसिया, सम्मुखे बसीला बड़े संकुचित हैया। अब जब पूजा पूरी हो गई तो अद्वैताचार्य ने पूछा, हम्म? अद्वैताचार्य ने पूछा, महोदय आपका परिचय, मुझे ऐसा लगता है आप वैष्णव सन्यासी हैं। हम्म? वैष्णव सन्यासी नहीं, कृष्ण के उपासक सन्यासी हैं, मुझे ऐसा लगता है कि आप वैष्णव सन्यासी हैं। हम्म? कैसे लगता है? अंदर से ही हाँ, भगवान हाँ, वो ज्ञान दे रहे हैं। हम्म? तो मुझे ऐसा लगता है कि आप कृष्णोपासक सन्यासी हैं। ईश्वरपुरी ने कहा मैं एक क्षुद्र अधम जीव हूँ। शूद्र नहीं कहा, क्षुद्र कहा। कई बार कहा जाता है शूद्र कहा उन्होंने अपने को, शूद्र नहीं, तो शूद्र सन्यासी नहीं बन सकता है। पहले कोई ब्राह्मण बनता है तब सन्यासी बनता है। तो ब्राह्मण से कम जो है कोई सन्यासी नहीं बनता है ना। तो उन्होंने अपने को शूद्र नहीं कहा, क्या कहा? क्षुद्र, क्षुद्र अधम, मैं हूँ क्षुद्र अधम। क्षुद्र का मतलब तुच्छ है। और चैतन्य महाप्रभु की शिक्षा में लिखा है ना, तृणादपि सुनीचेन, अपने को तिनके से भी ज़्यादा नीच मानना है ना। तो क्षुद्र अधम जीव, मैं जो है बहुत तुच्छ अधम जीव हूँ। तो ईश्वरपुरी ने ये कहा, <clears throat> आपके चरण दर्शन के लिए आया हूँ। ईश्वरपुरी कह रहे हैं मैं आपके चरण दर्शन के लिए आया हूँ, मैं क्षुद्र अधम जीव हूँ, आपके चरण दर्शन के लिए आया हूँ। हाँ, बोले न ईश्वर पुरी आमे क्षुद्रधम देखी बारे आईलाम तुम्हारे चरण। तो वहाँ पर मुकुंद भी थे, हाँ? और मुकुंद का जो है विशेष गुण है कि वो जब गान करते हैं कृष्ण के, हाँ, संबंध में कोई श्लोक गान करते हैं तो बहुत मधुर उनका जो है गान होता है, बहुत जो है सुरीला कंठ है, उसमें भक्ति की भावना भी बहुत होती है। तो मुकुंद दत्त ने उन्हें वैष्णव सन्यासी जानकर कृष्ण चरित्र संबंधी एक गीत बड़े प्रेम से गाया। हम्म, ये परीक्षा है, हम्म, टेस्ट, वैष्णव का टेस्ट है ना। तो अपने को छिपा रहे हैं कि मैं तो क्षुद्र अधम जीव हूँ, है? लेकिन उन्होंने मुकुंद ने जो है जब गीत गाया, हाँ, कृष्ण के चरित्र का एक गीत गाया तो क्या हुआ, हम्म, हाँ, इनका जो है सब खुल गया, जो कपट था खुल गया, है ना। तो क्या हुआ, हाँ, मुकुंद के गीत सुनते ही ईश्वरपुरी बेसुध होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। हाँ, अपने को कह रहे हैं कि मैं क्षुद्र अधम हूँ, है ना। पता चल गया कि कितने महान हैं, हैं, बेसुध होकर के पृथ्वी पर गिर गए। नेत्रों से लगातार अश्रु की धारा प्रवाहित होने लगी और बार बार वर्षा की भांति प्रेमाश्रु धारा बहने लगी। जैसे तैसे अद्वैत ने इन्हें उठाकर गोद में ले लिया, हम्म, गोद में रखा इनको, हाँ, किसी प्रकार से, हाँ, और उनका भी शरीर इनके नेत्रों के जल से भीग गया। इनका प्रेम बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, संवरण नहीं हो पा रहा है। आनंदपूर्वक मुकुंद उच्च स्वर से श्लोक पढ़ने लगे। नयनेर जले अंत नाहे के तहान, पुनः पुनः बाढ़े प्रेम धारा रे पायान। आस्थे व्यस्थे अद्वैत तो लीला ने जे कोले, सिंचते हैले अंग नयनेर जले। हम्म। सब वैष्णवों ने आ, ईश्वरपुरी के प्रेम विकारों को देखा, सबके मन में अतुल आनंद उदय हुआ और सबको पता चला ये ईश्वरपुरी हैं। अब पता चला ये ईश्वरपुरी हैं, नाम सुना था ईश्वरपुरी का, है ना। माधवेंद्रपुरी के शिष्य ईश्वरपुरी, हम्म, जिन्होंने अपना संपूर्ण, हाँ, जो कृष्ण प्रेम है वो दे दिया है, पूरा जो है हृदय से आशीर्वाद दिया है ईश्वरपुरी को। एकमात्र वही हैं, उनके उत्तराधिकारी हैं, कृष्ण प्रेम के उत्तराधिकारी हैं। सुना था नाम, हम्म, अब पता चला। पहले देखा कि ये हैं और फिर बाद में पता चला कि ओहो ये तो ईश्वरपुरी हैं। इनका प्रेम देखकर सब हरि हरि स्मरण करने लगे। देखिया वैष्णव सब प्रेमे रे विकार, अतुल आनंद मन जन्मिल सभार। पाछे सब चीनी लेन श्री ईश्वर पुरी, प्रेम देखी सब स्मरेन हरि हरि।
इस प्रकार ईश्वरपुरी अलक्षित रूप से नवद्वीप में विचरण करते रहे। हम्म। अब ईश्वरपुरी जो है, हाँ, इसी प्रकार से विचरण कर रहे हैं और कोई नहीं जानता है, हाँ, कि ये कौन है, ना कोई पहचानता है, ना कोई इनसे बातचीत करता है, ना ये किसी से बात करते हैं। अलक्षित रूप से नवद्वीप में विचरण कर रहे हैं। हम्म। अब हुआ क्या, इन्हें कोई पहचान नहीं सकता है। एक दिन महाप्रभु पढ़ाकर अपने घर लौट रहे हैं। हम्म। अब मिलन हुआ, हाँ, श्री चैतन्य से। कैसे मिलन हुआ? हाँ, तो भगवान जो है पढ़ा करके, हाँ, अपने घर जा रहे हैं। हाँ, दैव योग से रास्ते में नहीं ईश्वरपुरी के दर्शन हुए। प्रभु ने अपना, अपना हाँ, सेवक जानकर नमस्कार किया, अपना सेवक जानकर नमस्कार किया। यानी भगवान है, है ना, अपने सेवक को नमस्कार करते हैं, क्योंकि भगवान हाँ इस समय मनुष्य लीला कर रहे हैं। तो मनुष्य लीला हाँ में वे एक आदर्श स्थापित करते हैं, हैं कि भगवान के भक्त को नमस्कार करना चाहिए, वैष्णव को नमस्कार करना चाहिए। तो अपना सेवक जान करके नमस्कार किया, लेकिन भगवान ही दिखा रहे कि मैं, तुम मेरे सेवक हो, इसलिए मैं तुम्हें नमस्कार कर रहा हूँ। भगवान तो दिखा रहे हैं कि एक गृहस्थ हाँ, शिक्षक हूँ मैं, हाँ, और एक गृहस्थ को नमस्कार करना चाहिए, एक वैष्णव को देख करके नमस्कार करना चाहिए। तो भगवान जो है आदर्श की स्थापना कर रहे हैं। हाँ, तो नमस्कार किया। हम्म। सेवक होते हुए भी श्री चैतन्य ने उन्हें अपने आप प्रणाम किया। श्री गौरांग आ, सुंदर रूपवान थे, सब प्रकार से विलक्षण थे, अलौकिक गुणवान थे। यद्यपि इनके स्वरूप को कोई नहीं जानता तो भी सब लोग इनको देख करके भयभीत होते थे। हम्म। श्री चैतन्य को देख करके भयभीत होते। कौन? जो बड़े घमंडी हैं, पाखंडी हैं, हाँ, और बहुत वो थे ही वैष्णवों की निंदा करने वाले। <laughs> तो श्री चैतन्य कोई चेष्टा नहीं करते तो भी उनको देख करके ही उनको डर लगता है। हम्म? जो दुष्ट होते हैं, अभक्ता नाम भयंकरा। भगवान का एक विशेष गुण है कि भक्ता नाम अभयंकरा, भक्तों के लिए अभय करते हैं, अभय उत्पन्न करते हैं उनके हृदय में, और अभक्तों को हृदय में भय पैदा करते हैं। तो आ रहता है, अगर भक्त में आ लगा है अभक्त तो फिर भय में आ नहीं लगे भय, अगर भक्त में आ नहीं लगा है तो भय अभय, तो भक्त को अभय देंगे, अभक्त को भय देंगे, है ना। तो भगवान का जो है ऐसा जो सौंदर्य है वो भी जो है भयभीत करता है, अब भक्तों को भयभीत करता है। हम्म। तो श्री पुरी ने इन, इनको देखा तो एक सिद्ध पुरुष की तरह परम गंभीर लगे। ईश्वरपुरी जो है क्या सोच रहे हैं, कोई बहुत मतलब महान पुरुष है, बहुत महान पुरुष है, लेकिन भगवान अभी नहीं समझ पा रहे हैं। जब तक भगवान अपने को ना जनाए कौन जान सकता है, है? तो भगवान अगर छिप रहे हैं, है, तो कौन जान सकता है। ईश्वरपुरी ने देखा कोई महान पुरुष है, बहुत महान पुरुष हैं ये। हम्म।
यद्यपि यो तान मर्म के हो नाही जाने, तथापि साध्वस कार्य देखी सर्व जने। चाहे न ईश्वर पुरी प्रभु रे शरीर, सिद्ध पुरुष रे प्राय परम गंभीर। ईश्वरपुरी ने पूछा, हम्म, अब नमस्कार किया, हाँ, श्री चैतन्य ने पहले, है, लेकिन बातचीत शुरू किसने की पहले? ईश्वरपुरी ने। ईश्वरपुरी ने पूछा, विप्रवर आपका क्या नाम है, क्या पुस्तक पढ़ाते हैं और पढ़ते हो आप, आपका निवास स्थान कहाँ है? हा? तो जब ये बात पूछी तो साथ के साथियों ने कहा, जो साथी हैं वो शिष्य ही हैं, लेकिन अपने शिष्यों को अपने साथी जैसा व्यवहार करते हैं। श्री चैतन्य जो है अपने शिष्यों के साथ में मित्र जैसा व्यवहार करते हैं। तो साथी ने कहा, हम्म, साथी ने क्या कहा, इनका नाम है निमाई पंडित। हम्म, उसने कहा इनका नाम है निमाई पंडित। श्री पुरी बोले, अच्छा आप हैं वे। श्री पुरी प्रभु को देखकर बड़े आनंदित हुए। तो नाम तो सुना था, निमाई पंडित हैं यहाँ पर नवद्वीप में कोई निमाई पंडित हैं, केशव कश्मीरी को भी पराजित किया, बहुत विद्वान हैं। तो ये तो जो है मतलब बड़ा एक प्रकार से वो था, प्रभाव था, है? नाम, नाम सुना था, है? अच्छा तो आप ही निमाई पंडित। ईश्वरपुरी कहते हैं आप ही निमाई पंडित। हम्म। तो श्रीपुरी प्रभु को देखकर बड़े आनंदित हुए। प्रभु ने उन्हें भिक्षा का निमंत्रण दिया। अब भगवान क्या कहते हैं, मेरे घर में भिक्षा करिए। हाँ, भिक्षा सन्यासी को जो है ये नहीं कहते कि आपको बहुत अच्छे व्यंजन में खिलाऊंगा, नहीं, इस, इस कारण से सन्यासी नहीं आएगा कि आपके घर में अच्छे अच्छे व्यंजन खाऊं मैं। लेकिन भिक्षा, भिक्षा में रूखा सूखा कुछ है, हाँ, आपको दूंगा तो आते हैं। फिर आप खिलाओ अच्छा तो अलग बात है, <laughs> लेकिन इस नाम से कि अच्छा खिलाएंगे, अच्छा मैंने बनाया है, तो सन्यासी इस कारण से नहीं आते हैं, है ना। तो भिक्षा के नाम पर निमंत्रण दिया और उन्हें अपने घर ले चले। माता शची ने श्री कृष्ण को भोग अर्पण किया, श्री पुरी ने प्रसाद ग्रहण किया और मंदिर में बैठ गए। कौन सा मंदिर? हाँ, श्री चैतन्य के घर में एक मंदिर है, तो वहाँ पर बैठ गए, खाकर, हम्म, प्रसाद लेकर के मंदिर में बैठ गए। हाँ। फिर वे श्री कृष्ण कथा प्रसंग कहने लगे। कृष्ण कथा कहते कहते आप बेहबल हो उठे। प्रेम सुधारा देखकर प्रभु अति संतुष्ट हुए। तो भगवान बहुत संतुष्ट हो रहे हैं प्रेम के सुधारा देख करके, लेकिन अभी वो प्रेम नहीं प्रकट करना चाहते हैं, अभी वो छिपा रहे हैं अपने प्रेम को, हम्म, लेकिन संतुष्ट हो रहे हैं। किंतु प्रभु ने अपने को अभी प्रकाशित ना किया, क्योंकि अभी वह समय नहीं आया था। श्री कृष्ण प्रस्ताव तबे कहिते लागिला, कहिते कृष्णेर कथा बेबल हईला। देखिया प्रेमेर धारा प्रभुर संतोष, न प्रकाश अपना लोकेर दिन दोष। ईश्वरपुरी कई महीने तक गोपीनाथ आचार्य के घर नवद्वीप में रहे। हम्म, तो गोपीनाथ आचार्य बहुत विशेष भक्त हैं, बड़े भाग्यशाली हैं। उनके घर में ईश्वरपुरी कई महीने रहे, है ना। उनको देखकर सब वैष्णवों को बड़ा आनंद होता था। महाप्रभु नित्य उनके दर्शन करने के लिए जाते थे।
तो पहले दिन जब मिले तो श्री चैतन्य के घर में प्रसाद ग्रहण किया, प्रसाद भोजन लिया ईश्वरपुरी ने, और उसके बाद जो है श्री चैतन्य का नियम बन गया कि पढ़ा करके रोज ईश्वरपुरी के हाँ, दर्शन के लिए जाते थे। किसके घर में जाते थे? गोपीनाथ आचार्य के घर में हम्म, दर्शन के लिए जाते थे। और कृष्ण कथा प्रसंग में श्री गदाधर पंडित के प्रेमाश्रों को देखकर सब वैष्णव इनसे बहुत प्रेम करने लगे। गदाधर पंडित का विशेष प्रेम अश्रु बहते थे, हैं? जब ईश्वरपुरी कथा सुनाते थे, गदाधर पंडित का विशेष अनुराग था। लेकिन निमाई पंडित कैसे हैं? अभी बड़े वैसे ही हैं, मतलब तटस्थ, तटस्थ कहेंगे, हैं, गंभीर हैं, हैं? अभी कुछ फर्क नहीं पड़ता, कृष्ण कथा सुनने में भी कुछ फर्क नहीं पड़ता है ना। और गदाधर पंडित का मन बालपन से ही संसार से अति विरक्त था। ईश्वरपुरी इनसे बहुत स्नेह करते हैं और गदाधर पंडित से अपनी रचित कृष्ण लीलामृत पुस्तक पढ़वाया करते हैं। हम्म? तो कृष्ण लीला अमृत ईश्वरपुरी ने लिखी है एक पुस्तक, तो गदाधर पंडित को देते हैं कि इसको पढ़ के सुनाओ, और स्वयं सुना करते हैं। ईश्वरपुरी अपनी पुस्तक जो है गदाधर पंडित को देते हैं हम्म, कि इसको सुनाओ। हम्म? तो सुना करते थे। और महाप्रभु पढ़ पढ़ाकर संध्या के समय ईश्वरपुरी को नमस्कार करने जाते, इनको देखकर पुरी बहुत प्रसन्न होते, परंतु जान नहीं सके कि उन्हीं के इष्ट देव श्री कृष्ण हैं। ईश्वरपुरी <laughs> जिनके भक्त हैं, परम भक्त हैं, हैं? उन्हीं के जो है, हैं, साक्षात इष्ट देव है श्री कृष्ण है। पुरी कैसे पहचान पाएंगे? फिर भी इनसे बहुत प्रेम करते थे। पढ़ाइया पढ़िया ठाकुर संध्या काले, ईश्वर पुरी रे नित्य नमस्कारे चले। प्रभु देखे श्री ईश्वरी पुरी हर्षित, प्रभु है न ना जाने न तबु बड़े प्रीत। तो पुरी ने एक दिन कहा, विश्वंभर आप बड़े विद्वान हैं। हुँ? क्या कहा? हाँ, आप बड़े विद्वान हैं, मैंने श्री कृष्ण चरित नामक पुस्तक लिखी है, इसे देखकर तुम बोलो कहाँ क्या क्या दोष रह गया है। हुँ? मेरी पुस्तक में कहाँ कहाँ दोष रह गया है वो बताओ, है ना। तो कृष्ण का चरित्र तो निर्दोष है, वो तो परम पवित्र है, कलियों के पापों को दूर करने वाला है। लेकिन लिखावट में तो दोष होता है ना, जब लिखते हैं तो कुछ शब्द में कुछ कमी होती है, है? कुछ वाक्य हाँ, रचना में कमी होती है, वो तो होता है ना, है ना। तो ईश्वरपुरी चाहते हैं कि जो शब्दों में, वाक्य रचना में जो कमी है तो वो तो है ही है, कमियां तो है ही हैं, तो उनको बताओ। हम्म, विश्वम्भर से ईश्वरपुरी कहते हैं। हम्म।
इससे मुझे बहुत संतोष होगा। ईश्वरपुरी कह रहे हैं मुझे बड़ा बहुत संतोष होगा। ये कहना जरूरी है कि संतोष होगा, नहीं तो सामान्य लोग क्या है, अगर बताएंगे तो उनको बुरा लगता है, ये दोष निकाल रहे हैं, है ना। तो ईश्वरपुरी क्या कहते हैं कि आप अगर बताएंगे तो मुझे संतोष होगा कि बताओ कहाँ कहाँ कमी रह गई है, है ना, उसको सुधारना है, है ना। और उस समय तो हाथ की लिखी हुई किताब होती थी, है ना, और कंप्यूटर भी नहीं था कि कंप्यूटर में ही ठीक कर दो फिर प्रिंट आउट निकाल दो, बिल्कुल है, सही, ऐसा कुछ नहीं था। और हाथ से सुधारोगे तो उसमें फिर काफ़ी क्या होगा, गंदा भी होगा ना, हाथ से सुधार करोगे तो। परंतु ईश्वरपुरी कहते हैं मुझे संतोष होगा, आप करो इसको, इस काम को करो, है, सुधार करो, है ना, संतोष होगा। महाप्रभु बोले हाँ, नहीं नहीं ये मुझसे नहीं होगा। भगवान क्या कहते हैं, ये मुझसे नहीं होगा। हाँ, क्या दोष निकालना, ये कार्य जो है मुझसे नहीं हो सकता कि मैं दोष निकालूं। हाँ, क्यों? एक तो भक्ति की वाणी है, एक तो भक्ति की वाणी है, हाँ, और फिर कृष्ण का चरित्र है। एक तो भक्ति की वाणी है तो बड़ा मुझे दोष लगेगा, दोष निकालने में मुझे दोष लगेगा, और फिर कृष्ण का चरित्र है तो दोष निकालने में बड़ा दोष लगेगा। हाँ, जो उसमें दोष देखता है वो पापी है। भक्ति ग्रंथ रचना जैसी भी क्यों ना हो, उसमें निश्चित रूप से श्री कृष्ण प्रेम करते हैं। अगर कृष्ण संतुष्ट हो रहे हैं तो फिर किसको आवश्यकता है दोष निकालने की? हम्म? जैसे पिता है तो बच्चे की तोतली भाषा को सुन करके बड़ा प्रसन्न होता है, है ना। तो बच्चे की तोतली भाषा में तो बहुत दोष हैं, लेकिन पिता बड़ा प्रसन्न होता है, है? तो आपकी वाणी में, आपकी रचना में जो भी दोष हो, अगर कृष्ण प्रसन्न है तो मैं फिर क्यों दोष निकालूं? हम्म? तो श्री चैतन्य कहते हैं भक्ति ग्रंथ रचना जैसी भी क्यों ना हो, उसमें निश्चित रूप से श्री कृष्ण प्रेम करते हैं। ठीक है, मूर्ख तो विष्णाय नमः कहता है, है? वैसे होता क्या है, विष्णवे नमः, हाँ, विष्णु को नमस्कार है तो विष्णवे नमः, हाँ, लेकिन मूर्ख कहता है विष्णाय नमः। क्यों? क्योंकि वो सोचता है कृष्णाय नमः, कृष्ण को नमस्कार है कृष्णाय नमः, तो सिर्फ विष्णु के लिए भी विष्णाय नमः बोल देते हैं, लेकिन विष्णु के लिए विष्णवे नमः होगा, जबकि कृष्ण के लिए कृष्णाय नमः होता है। तो, तो व्याकरण, हाँ, कि ये जो है, हाँ, व्याकरण का विचार है ना, है ना। लेकिन भगवान तो ऐसा नहीं सोचते, हाँ, कि इसने मुझे विष्णाय नमः क्यों कहा, हाँ, तो भगवान तो ऐसा नहीं सोचते, हाँ, किंतु भगवान श्री कृष्ण दोनों के वचनों को समान भाव से ग्रहण करते हैं। हाँ? जो मूर्ख है वो कहता है विष्णाय नमः और विद्वान कहता है विष्णवे नमः, परंतु श्री कृष्ण दोनों के वचनों को समान भाव से ग्रहण करते हैं, कुछ अंतर नहीं देखते हैं, हम्म? कि इसने विष्णाय नमः क्यों कहा, हम्म? ऐसा भगवान नहीं सोचते हैं। हम्म।
विष्णु भगवान को प्रणाम करते समय मूर्ख व्यक्ति विष्णाय नमः कहता है और पंडित व्यक्ति कहता है विष्णवे नमः। किंतु पुण्य दोनों को समान होता है, क्योंकि श्री भगवान भक्तों के भाव मात्र को ग्रहण करते हैं, वचन के शुद्ध अशुद्ध होने पर ध्यान नहीं देते, है ना। तो एक ये भी विधि है कि आप प्रणाम करते हैं, मान लीजिए प्रणाम करते हैं, आपको प्रणाम मंत्र नहीं आता है, कोई प्रणाम मंत्र नहीं आता है ना, तो प्रभुपाद को प्रणाम करते हैं तो प्रभुपादाय नमः, आप ये भी बोल सकते हो, प्रभुपादाय नमः, है ना। यहाँ पर है तो गौरनिताई, गौरनिताई हैं, गौरनिताई भ्याम नमः, हम्म, ये दो हैं, गौरनिताई भ्याम नमः, हाँ, यहाँ पर राधा पार्थसारथी भ्याम नमः, ये भी बोल सकते हो। तो प्रणाम मंत्र बना लो, अगर नहीं सी लक्ष्मण सीताराम लक्ष्मणाभ्याम नमः, तो भी इस तरह से भी, तो कोई नहीं जानता, गुरु प्रणाम मंत्र नहीं जानते हैं तो ऐसा भी हम्म, प्रणाम कर सकते हैं। तो <clears throat> Shri Chaitanya ने एक श्लोक उद्धृत किया, मूर्खो वदति विष्णाय धीरो वदति विष्णवे उभयोस्तु समं पुण्यम भावग्राही जनार्दनः। कि जनार्दन भावग्राही हैं, शब्दग्राही नहीं है। आपके शब्द का जो है विचार नहीं करते कौन सा शब्द बोला है आपने, वो भाव ग्रहण करते हैं, है ना। इसलिए भक्त लोग जो है कभी भगवान की निंदा भी करते हैं, लेकिन वो प्रेम भरी निंदा होती है तो भगवान भाव ग्रहण करते हैं कि ये जो है मुझसे प्रेम कर रहा है, है ना। और दूसरा व्यक्ति है वो दिखावा दिखावा करने के लिए बड़ी स्तुति करता है और मंत्र पढ़ रहा है, लेकिन भगवान उसके हाँ, कुछ उसको स्वीकार नहीं करते, दिखावा कर रहा है, तो भगवान तो भाव देख रहे हैं, है? तो दिखाने की भावना से वो कुछ कर रहा है तो बहुत मंत्र पाठ कर रहे हैं, वेद मंत्र पढ़ रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, हैं? ये तो दिखावा कर रहा है, है ना। और कोई व्यक्ति जो है उनकी निंदा भी करे और उनके हाँ, प्रेम में निंदा भी करता है तो उसको जो है ग्रहण करते हैं, है ना। तो महाप्रभु ने कहा, प्रभु जो व्यक्ति भक्तवाणी और कृष्ण चरित्र में दोष देखता है वही दोष उसी में है। तो श्री चैतन्य जो है हाँ, मतलब मना कर दे रहे हैं, मना कर रहे हैं कि नहीं नहीं ये मैं नहीं करूँगा, ये मैं नहीं करूँगा, है ना। भक्तों के वर्णन मात्र में श्री कृष्ण संतुष्ट होते हैं, इसलिए आपका जो प्रेममय वर्णन है उसे देखने या संशोधन करने का कौन साहस कर सकता है। हम्म? श्री प्रभु के उत्तर को श्रीपुरी सुनकर अति आनंदित हुए, मानो पूरा शरीर अमृत से नहा गया। श्री चैतन्य की इस बात से ईश्वरपुरी को कैसा लगा कि इसे अमृत से नहला गए, नहा गए हैं। भगवान ने अपनी वाणी से जो है अमृत से नहा दिया है, इस तरह से ईश्वरपुरी को लगा। ईश्वरपुरी हंसकर बोले, विश्वम्भर उसमें तुम्हें कोई दोष न लगेगा, किंतु जहाँ इसमें कोई दोष हो देखकर मुझे बता दो। हम्म, अच्छा ठीक है, अगर लिखना नहीं है, उसको सुधारना नहीं है, काटना कूटना नहीं है, तो बता दो मुझे।
हाँ, उसमें आपको कोई दोष नहीं रहेगा, आप मुझे बताओ। हम्म, ईश्वरपुरी कह रहे हैं, नहीं बताओ, दोष बताओ मुझे। हम्म। इहाते जे दोष देखे ताहाते से दोष, भक्ति रे वर्णन मात्र कृष्ण रे संतोष। अतएव तुम्हारे जे प्रेम रे वर्णन, इहा दूसरी वे के कौन साहस के जन। इस प्रकार महाप्रभु श्री पुरी के साथ प्रतिदिन दो चार घड़ी के लिए जाकर विचार विमर्श करने लगे। हम्म, दो चार घड़ी, दो घड़ी का मतलब एक घड़ी चौबीस मिनट की, तो दो घड़ी मतलब अड़तालीस मिनट, और चार घड़ी का मतलब छियानवे मिनट, नहीं डेढ़ घंटा करीब, है ना। तो घंटा डेढ़ घंटा जो है श्री चैतन्य उनके साथ बैठते थे और विचार विमर्श करते थे इस तरह से। हम्म। एक दिन प्रभु उनके कवित्व को सुनकर हंस पड़े और बोले, यहाँ तो धातु की संगति नहीं बैठ रही है। प्रभु ने कहा, यह धातु आत्मनेपदी लगाना संगत नहीं है। इतना कहकर प्रभु अपने घर चले गए। ईश्वरपुरी भी समस्त शास्त्रों के पंडित थे, विद्यारस और विचार में बड़े हर्षित होते थे। प्रभु ने घर आकर उस धातु पर पुनः पुनः विचार किया और आ, उसका सिद्धांत स्थिर किया। उस धातु को अपने आत्मनेपदी रूप में स्थापन किया। दूसरे दिन जाकर प्रभु ने फिर उसका व्याख्यान स्थापना किया। बोले, प्रभु, जिस धातु को आपने परस्मैपदी रूप में प्रयोग किया था उसे मैं आत्मनेपदी में जोड़ कर लाया हूँ। तो भगवान जो है एक सुधार करके वो दूसरे दिन बताते हैं कि ये मैंने सुधारा है इसमें। हम्म। प्रभु गेले से ये धातु करे न विचार, सिद्धांत करे न तई अशेष प्रकार। से धातु करेन आत्मनेपदी नाम, आर दिन प्रभु गेले करिला व्याख्यान। श्री प्रभु द्वारा व्याख्या को सुनकर पुरी जी बड़े संतुष्ट हुए, हम्म, कि बहुत अच्छा, हाँ, आपने एक जो है जो सुधार किया है मेरी इस रचना में, तो बड़े संतुष्ट हुए, बहुत अच्छा किया आपने। फिर उसके बाद प्रभु ने अपने भक्त श्री पुरी को विजयी बनाए रखने के लिए कोई दोष नहीं निकाला। तो बड़ी मुश्किल से एक जो है दोष निकाला और वो भी बड़ी विनम्रता पूर्वक बताया। ईश्वरपुरी संतुष्ट हुए और फिर आगे कभी दोष नहीं निकाला। ईश्वरपुरी बहुत आग्रह कर रहे थे कि निकालो दोष, दोष निकालो, दोष निकालो, तो एक दोष निकाला, लेकिन बड़ी विनम्रता पूर्वक निकाला, है ना। तो ये जो है मतलब एक शिष्टाचार, हम्म, तो शिष्टाचार की बातें हैं, हम्म, बड़ी हाँ सूक्ष्म है, हाँ ये बातें हैं शिष्टाचार की, है ना। <clears throat> क्योंकि श्री भगवान सदा अपने भक्तों की जय है, वृद्धि किया करते हैं। सब वेद प्रभु के स्वभाव का वर्णन करते हैं। भगवान का स्वभाव है, अपने भक्त को जो है हमेशा ऊपर उठाते हैं, है ना। और कभी-कभी अपने से भी ऊपर, अपने भक्त को अपने से भी ऊपर उठाते हैं, है ना। जैसे ईश्वरपुरी, हम्म, तो अपने से भी बड़ा जो है वो बनाते हैं ईश्वरपुरी को। हम्म। इस प्रकार अनेक दिन प्रभु हाँ, <clears throat> ईश्वरपुरी के साथ विद्याध्ययन रस का आस्वादन करते रहे और पुरी जी भक्ति रस के आस्वादन के लिए सदा चंचल रहते थे, इसलिए एक स्थान पर टिक कर ना रहते थे। पृथ्वी को पवित्र करने के लिए नवद्वीप से अन्यत्र चले गए। अब ईश्वरपुरी में क्या है? कृष्ण का ही आवेश है, कृष्ण का आवेश है और कृष्ण जहाँ ले जाए वहाँ चले जाते हैं। तो नवद्वीप से चले गए हैं, लेकिन कई महीने रहे और कई महीने श्री चैतन्य के साथ उनका जो है मतलब संगति चलती रही, संगति होती रही। सर्वकाल प्रभु बढ़ाए न भृत्य जय, ए तान स्वभाव सकल वेद कय। ए मत कथो दिन विद्या रस रंगे, आचिल ईश्वर पुरी गौर चंद्र संगे। जो व्यक्ति ईश्वरपुरी के इस पावन चरित्र को सुनेगा, हम्म, सुन रहे हैं आप लोग? हम्म, हम्म, सुनो कान खोल करके। जो व्यक्ति ईश्वरपुरी के इस पावन चरित्र को सुनेगा उसका श्री कृष्ण चरण कमलों में सदा निवास होगा। हरि बोल। हाँ, श्री कृष्ण के चरण कमलों में उसका मन सदा रमा रहेगा। माधवेंद्रपुरी में जितना प्रेम था वो सब उन्होंने अंत समय श्री ईश्वरपुरी को प्रदान कर दिया था। ईश्वरपुरी, हाँ। श्री कृष्ण चैतन्य, हम्म, अपन अतः श्री गुरुदेव द्वारा श्री कृष्ण कृपा को प्राप्त कर ये निर्विरोध होकर सदा भ्रमण करते रहते थे। श्री कृष्ण चैतन्य नित्यानंद प्रभु जिनके जीवन धन है, वृंदावन दास उनके चरणों के सन्निधि में उनका लीला गुणगान करते हैं। जे सोना ईश्वर पुरी रे पुण्य कथा, तार वास है कृष्ण पाद पद्म यथा। जत प्रेम माधवेंद्र पुरी रे शरीरे, संतोष दिले न सब ईश्वर पुरी रे। तो ये घटना तो ईश्वरपुरी के संबंध में इतनी है चैतन्य भागवत में, और ये उस समय की है जब श्री चैतन्य गया की यात्रा में नहीं गए थे, है ना। लेकिन अब जब श्री चैतन्य गया की यात्रा में जाते हैं तो दोबारा ईश्वरपुरी से मिलन होता है। हम्म, तो अब वो घटना है, है कि गया की यात्रा में अब श्री चैतन्य आए हैं और अनेक गया में जो है उन्होंने पिंडदान किए। सोलह गया हैं, युधिष्ठिर गया, राम गया, भीम गया, है, बहुत से गया, सोलह गया है। तो फिर बाद में श्री चैतन्य विष्णु के चरण, हाँ, चिन्ह के स्थान पर आए, चरण चिन्ह का दर्शन कर रहे हैं। और जो ब्राह्मण हैं, हाँ, तो समय के जो ब्राह्मण थे, पंडा थे, वो बड़े शुद्ध भक्त थे। वो चरणों का जो है महिमा बताते हैं लोगों को, हाँ, धन संपत्ति के लिए नहीं कि भाई पीछे पड़ जाए कि पैसा दो पैसा दो। हम्म, अभी आजकल हर जगह पंडे ऐसे ही है बस पैसा के लिए, हाँ। लेकिन उस समय तो भगवान का गुणगान करते थे तो धन संपत्ति अपने आप आती थी, है ना। तो हाँ, श्री चैतन्य इस समय भी निमाई है, पंडित के रूप में है और विष्णु के चरण चिन्ह का दर्शन कर रहे हैं, हैं? और आ, जो पंडे हैं वो भगवान के चरण, चरणों का जो है महात्म्य बता रहे हैं कि ये हाँ, ऐसे चरण हैं भगवान के जिनका दर्शन बड़े भाग्यशाली लोग करते हैं। और निमाई को जो है अपने सौभाग्य का जो है बड़ा आश्चर्य होता है, अपने सौभाग्य पर आश्चर्य होता है कि मेरा कितना सौभाग्य है, है ना। और उस समय क्या होता है, ब्राह्मणों के मुख से श्री चरणों की महिमा को सुनकर महाप्रभु प्रेमानंद सुख में आविष्ट हो गए। दोनों नेत्रों से अश्रुधारा प्रवाहित होने लगी। तो पहली घटना जीवन में, हाँ, अभी चरणों को देखा और चरणों की महिमा सुनी, प्रेम अश्रुधारा प्रवाहित होने लगी, पुलक होने लगा, कंपन होने लगा। उन चरणों के दर्शन से महाप्रभु ने समस्त विश्व के सौभाग्य से आज प्रेम भक्ति का प्रकाश आरंभ किया। तो संपूर्ण विश्व का सौभाग्य आज के दिन जागा जब गया में चरण चिन्ह का दर्शन किया। महाप्रभु नेत्रों से गंगा बहने लगी। ब्राह्मणों ने महाप्रभु के ऐसे अद्भुत दर्शन किए। नहीं कौन समझ पाएगा कि ये <laughs> इन्हीं के चरण चिन्ह है, अपने चरणों, चरणों को देख करके हैं, इतने अश्रु प्रभावित हो रहे हैं, कौन समझ पाएगा, कौन समझेगा इस बात को। प्रभु लीला से प्रेरित होकर अब ईश्वरपुरी उस समय, उसी समय यहाँ पर आए हैं, क्योंकि कृष्ण की लीला में वो प्रविष्ट हैं, हैं। तो ऐसा नहीं शरीर छोड़ने के बाद ही कृष्ण की लीला में प्रवेश करे कोई, हैं। हम लोग बोलते हैं ना नित्य लीला प्रविष्ट, है ना, लेकिन वो तो जीवन काल में भी वो कृष्ण की लीला में ही प्रविष्ट है, है ना। तो कृष्ण की लीला से प्रेरित होकर भगवत इच्छा से ईश्वरपुरी उसी समय वहाँ आ पहुँचे और उनको देख करके गौर सुंदर ने अति आदरपूर्वक नमस्कार किया। जैसे देखा ईश्वरपुरी को तो जो प्रेम अश्रुधारा थी और वो जो प्रेम का आवेश था वो संवरण हो गया। ईश्वरपुरी को देखा तो क्या किया, नमस्कार, आदरपूर्वक नमस्कार किया। ईश्वरपुरी ने परम प्रसन्न होकर गौर सुंदर को आलिंगन किया। दोनों के शरीर एक दूसरे के नेत्रों के प्रेम अश्रुओं से नहा गए। दोनों ने एक दूसरे को नहाया, नहला दिया, है, अपने प्रेम के अश्रुओं से। हुँ? और प्रेमानंद छा गया। महाप्रभु ने कहा मेरी गया यात्रा सफल हो गई। अब महाप्रभु क्या कह रहे हैं, अब सुने ध्यान से, कि मतलब सिद्धांत है ये। हुँ? तो गया की यात्रा जो है, श्री चैतन्य क्या कह रहे हैं, सफल हुई। क्यों सफल हुई? आपके दर्शन से। गया में आने का वो फल नहीं है जो फल वैष्णवों के दर्शन से। इसलिए श्री चैतन्य क्या कह रहे हैं कि मेरी गया की यात्रा सफल हो गई जो आपके चरणों का दर्शन मुझे प्राप्त हुआ है। यहाँ जिन पितरों को पिंड दिया जाता है केवल उनका उद्धार होता है, किंतु आपके दर्शन मात्र से करोड़ों पितरों का समस्त बंधन छूट जाता है। हरि बोल।
गया में जिसके नाम से पिंडदान करेंगे तो उसी का उद्धार होता है, है ना। उद्धार होता है लेकिन बंधन ही फिर भी छूटता। उद्धार होता, प्रेत योनि से उद्धार हो जाएगा, हाँ, लेकिन बंधन थोड़ी छूटेगा। लेकिन हाँ, श्री चैतन्य क्या कह रहे हैं, आपके दर्शन मात्र करोड़ों पितरों का समस्त बंधन छूट जाए, समस्त बंधन में वैकुंठ की प्राप्ति। हम्म, तो कितना अंतर है वैष्णव के दर्शन से, है ना। तो श्री चैतन्य ऐसा बोल रहे हैं सिद्धांत। प्रभु बोले गया यात्रा सफल अमार, जत क्षण देखिलांग चरण तोमार। तीर्थ पिंड दिले से निस्तारे पितृगण, से जारे पिंड दिए तारे सही जन। तोमा देखिले मात्र कोटि पितृगण, से क्षण सर्वबंध पाए विमोचन। इसलिए हे पुरी, तीर्थ भी आपके समान पवित्र नहीं है, बल्कि तीर्थों का हाँ को पवित्र करने वाले आप हैं। मैं अपने शरीर को आपको समर्पण करता हूँ। हम्म? आप मेरा संसार समुद्र से उद्धार कीजिए। हम्म? तो यह है शिष्य का कर्तव्य है। गुरु को जो है अपना शरीर अर्पित करता है, है, और बदले में क्या मांगता है? लेना देना यही है। देना यह है अपना शरीर अर्पण करना है, और लेना क्या है? संसार समुद्र से उद्धार। आप मेरा संसार समुद्र से उद्धार कीजिए, आप मुझे श्री कृष्ण चरण कमलों का रस पान कराइए, मैं आपसे यही दान चाहता हूँ। ये दान आप मुझे दीजिए, मैं दान मांगने के लिए आया हूँ आपसे। मैं आपको दान कर रहा हूँ अपना शरीर, और आपसे दान मांग रहा हूँ कृष्ण के चरण कमलों का रस मुझे दीजिए। संसार समुद्र हईते उद्धारो आमारे, এই আমি देह समर्पिलांग তোমারে। कृष्ण पाद पद्मेर अमृत रस पान, आमारे कराओ तुम এই चाही दान। तो श्री चैतन्य तो मनुष्य की लीला में ऐसा कह रहे हैं, मनुष्य के भाव में ऐसा कह रहे हैं, लेकिन ईश्वरपुरी ऐसा नहीं समझ रहे हैं उनको। ईश्वरपुरी ऐसा नहीं समझ रहे हैं। ईश्वरपुरी क्या बोले? सुनो पंडित निमाई, आप ईश्वर हैं अथवा सब भगवत अवतार आपके अंश हैं, आप स्वयं भगवान हैं, ये बात सुनिश्चित है। आपका जो पांडित्य और चरित्र है, ईश्वर के बिना क्या किसी में संभव हो सकता है? हम्म? ईश्वरपुरी जो है भक्ति के बल से जान सकते हैं। भक्त्या माम अभिजानाति यावान यस्यास्मि तत्त्वतः। तो भगवान छिपे हैं, लेकिन भक्त भक्ति के बल पर जान लेता है उनको, है ना। <laughs> तो भगवान अपने को छिपाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ईश्वरपुरी हाँ, से छिप नहीं पा रहे हैं, हाँ? तो ईश्वरपुरी जो है ये बोले उनसे, हम्म, आज मैंने जो शुभ स्वप्न देखा उसका साक्षात फल मैंने यही पाया है। हे पंडित, मैं सत्य कहता हूँ, आपके दर्शन से मैं प्रतिक्षण परम आनंद सुख प्राप्त कर रहा हूँ। जब से मैंने नदिया में आपको देखा तभी से मेरे चित्त को कुछ भी नहीं सुहाता है।
ईश्वरपुरी क्या कह रहे हैं, जब से मैंने नदिया में देखा आपको तब से मुझे कुछ सुहाता नहीं है। मैं चलता फिरता जरूर हूँ लेकिन कुछ देखने की इच्छा होती नहीं। आपको जब देख लिया तो और कुछ देखने की इच्छा नहीं होती मुझे। ईश्वरपुरी कह रहे हैं। <laughs> हाँ। हम्म। सत्य कही पंडित तुम्हारे दर्शने, पर आनंद सुख जेन पाई अनुक्षणे। यदवधि तुम देखिया छे न दियाए, तदवधि चित्त आर किछु नहीं भाए। मेरे चित्त में कुछ भाता नहीं है, हम्म, कुछ देखने की इच्छा है ही नहीं। अब क्या देखें, सब बेकार है। हम्म, कृष्ण का दर्शन कर लेते हैं तो फिर जितनी सुंदरता है सब फीकी पड़ जाती है दुनिया की में। क्या क्या कई चीज़ें देखने लायक, लेकिन फिर कुछ भी देखने लायक नहीं रहता, है ना। लोग दुनिया को देखने के लिए जाते हैं ना कि दुनिया में ये भी देखो, ये शहर देखो, ये हाँ बिल्डिंग देखो, ये स्थान देखो, ये देखो, वो देखो, दर्शनीय, ये बहुत दर्शनीय है, दर्शनीय है ना। हाँ, वो टूरिस्ट लोग आते हैं ना दर्शन करने के लिए, हैं भाई ये भी जगह देखो, वो देखो, ये मकबरा है, ये ताजमहल है, ये लाल किला है, ये देखो, वो देखो। लेकिन कृष्ण को देख लो तो सब क्या हो जाता है, कचड़ा, हाँ कचड़ा की तरह लगता है। तो ईश्वरपुरी कहते हैं कि मुझे सब कुछ कचड़ा जैसा लगता है। आपको जब से मैंने देखा नदिया में, तो नदिया छोड़ करके तो मैं आ गया, हाँ, क्योंकि अपने बस में थे ही नहीं, ईश्वरपुरी अपने बस में थे ही नहीं, नदियाँ छोड़ के आ गए। लेकिन क्या कहते हैं कि मुझे कुछ अच्छा लगता नहीं अब देखना, अब देखने लायक कुछ लगता ही नहीं कि इस संसार में कोई चीज़ है देखने लायक, है ना। तो ईश्वरपुरी ऐसा कह रहे हैं, हम्म, मैं सत्य कह रहा हूँ, इसमें कुछ भी अन्यथा नहीं है। मैं आपको देखकर श्री कृष्ण दर्शन का सुख ही प्राप्त कर रहा हूँ। आपको देख करके मुझे पूरा शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट कृष्ण दर्शन का सुख प्राप्त हो रहा है। हम्म। हम्म। सत्य एक ही थे किछु अन्य नाई, कृष्ण दर्शन सुख तुम देखी पाई। हाँ, ईश्वरपुरी के सत्य वचन सुनकर महाप्रभु मुस्कुराकर बोले। हम्म, अब महाप्रभु तो अपने को छिपाएंगे तो वो थोड़ी सुनेंगे उनकी बात। ईश्वरपुरी जो बोलते हैं तो महाप्रभु हाँ बात को बदल रहे हैं, है ना। तो वो तो बदलेंगे कि मनुष्य लीला कर रहे हैं तो बात को बदल रहे हैं। हाँ, तो महाप्रभु क्या बोले, मेरे बड़े भाग्य हैं। <laughs> महाप्रभु कहते हैं मेरे बड़े भाग्य हैं। हाँ, इस प्रकार का कितना संभाषण हुआ, मैं कितना वर्णन कर सकता हूँ। वृंदावन दास ठाकुर कह रहे हैं कितना वर्णन करें, वो अपने को छिपा रहे हैं, अपनी महिमा छिपा रहे हैं, है ना। ईश्वरपुरी की महिमा सुना रहे हैं। ईश्वरपुरी जो है, हाँ, श्री चैतन्य का, हाँ, जो महिमा है वो समझ रहे हैं, लेकिन श्री चैतन्य अपनी महिमा को छिपा रहे हैं। तो एक दूसरे से कितनी बातें हुई, कहाँ तक वर्णन करूँ। हम्म, ऐसे वेद व्यास ही वर्णन करेंगे, आगे चल कर के वेद व्यास वर्णन करेंगे। हाँ, इतना जो सूक्ष्म जो वार्तालाप है उसको वेद व्यास ही वर्णन करेंगे। इसका मतलब क्या है कि व्यासदेव हाँ, इस कलयुग के प्रारंभ में जो हुए थे उन्होंने तो अठारह पुराण लिख दी, है ना। लेकिन अगले कलयुग के पहले हाँ, द्वापर के अंत में जो व्यास होंगे तो वो फिर अठारह पुराण लिखेंगे, उनमें ये श्री चैतन्य के चरित्र विस्तार पूर्वक उसी प्रकार आएँगे। जैसे प्रत्येक पुराण में कृष्ण का हाँ चरित्र है, राम का भी चरित्र है, तो चैतन्य का भी चरित्र आएगा। हरि बोल। तो वृंदावन दास ठाकुर कह रहे हैं, है ना, कि व्यास जी तो लिख चुके अठारह पुराण जो लिख चुके, है ना, अब कलयुग में तो ये अठारह पुराण यही चलेंगे। अगले बार जो है, हाँ, ये श्री चैतन्य का अवतार तो हाँ कल्प में एक बार ही होता है, है ना, और प्रत्येक कल्प में हजार बार हाँ चारों युग बीतते हैं, है ना। तो अब आगे का जो कलयुग आएगा उसके प्रारंभ में द्वापर के अंत में जो व्यास होंगे, प्रत्येक कल द्वापर के अंत में एक व्यास होते हैं, है ना, तो वो दूसरे व्यास होंगे। वो जब लिखेंगे तो जैसे राम का चरित्र है, कृष्ण का चरित्र है, प्रत्येक पुराणों में है, प्रत्येक ग्रंथ में है, उसी प्रकार से चैतन्य का भी चरित्र रहेगा, है ना। तो वृंदावन दास ठाकुर कह रहे हैं कि अगले हाँ, हम्म, चतुर्युग में जो व्यास होंगे तो वो जो है वर्णन करेंगे, हम्म, उसे वेद व्यास ही वर्णन करेंगे। तब श्री प्रभु उनकी आज्ञा पाकर तीर्थ श्राद्ध करने के लिए चले गए। फल्गुन तीर्थ पर बालुका के पिंड इन्होंने दान किए। फिर वहां से गिरिश्रृंग पर प्रेत गया में पहुंचे। प्रेत गया में श्राद्ध करके दक्षिणा से नम्र वचनों से ब्राह्मणों को तृप्त किया। इस प्रकार पितरों का उद्धार तर्पण करके दक्षिण मानस तीर्थ की ओर आए। इसके बाद महाप्रभु राम गया पर आए। राम अवतार में श्राद्ध किया था जहाँ पर, वहीं अब श्राद्ध करके युधिष्ठिर गया में आए। युधिष्ठिर ने पिंड दिए थे। श्री गौर हरि ने वहाँ प्रेम पूर्वक श्राद्ध किया। चारों ओर प्रभु को ब्राह्मण घेर कर मंत्रों का उच्चारण कर श्राद्ध करा रहे थे। वो ब्राह्मण कितने भाग्यशाली हैं, है ना। वो कुछ नहीं चाहते कि कुछ मिले, पैसा दान मिले, दक्षिणा मिले, लेकिन महाप्रभु घेर करके श्राद्ध करा रहे हैं। प्रभु श्राद्ध करके जो पिंड जल में फेंकते, गया के ब्राह्मण उसे उठा उठा करके ले जाते थे। ये देख करके प्रभु हंसते थे, मानो समस्त ब्राह्मणों का संसार बंधन नष्ट कर रहे थे। उत्तर मानस में प्रभु पिंड दान कर भीम गया में आए, फिर शिव गया में आए, फिर ब्रह्म गया में, जितने गया है सब षोडश गया हाँ, तीर्थ किए। षोडश मतलब सोलह। हम्म। और सब स्थानों पर श्रद्धायुक्त होकर पिंड दान किए। उसके बाद महाप्रभु ने ब्रह्मकुंड में स्नान किया, फिर गया के सिर में आकर पिंडदान किया। दिव्यमाला चंदन हाथ में लेकर श्री विष्णु चरण चिन्हों का प्रसन्न चित्त से पूजन किया। हम्म।
इस प्रकार सब स्थानों में श्राद्ध करके ब्राह्मणों को संतुष्ट कर अपने निवास स्थान पर चले आए। कुछ देर के लिए प्रभु ने विश्राम किया और फिर रसोई बनाने के लिए बैठे। रसोई जब पूरी बन गई उस समय ईश्वरपुरी आ गए। हम्म, ठीक समय पर आए। <laughs> रसोई बनाई है, भगवान स्वयं अपने हाथ से अपने लिए भोजन बनाया है ना। और जैसे बनकर तैयार हो गया ईश्वरपुरी आ गए, है ना। तो कृष्ण, उनको तो पता ही नहीं कि कहाँ जाते हैं, है ना। वो तो कृष्ण के, हाँ, हम्म, तद्वीर गायन महामृत मग्न चित्त, हम्म, कि आपका जो गुणों का गान अमृत है, गुणगान रूपी अमृत, महाअमृत में मेरा चित्त मग्न रहता है, डूबा रहता है। तो ईश्वरपुरी का जो चित्त है वो कृष्ण के गुणगान रूपी अमृत, महाअमृत में डूबा रहता है। तो उनको कुछ पता ही नहीं कि वो कहाँ जा रहे हैं और कहाँ पर आ गए, वहीं पर आ गए जहाँ प्रसाद तैयार हुआ, है ना। हाँ, और भगवान ने बनाया था, तो भगवान के हाथ से बनाया हुआ, हाँ, जो तैयार था भोजन, हाँ, वहीं पर आ गए। हम्म, ईश्वर पर प्रेम पूर्वक श्री कृष्ण नाम कर रहे थे और प्रेम उन्मत्त होकर झूम रहे थे। हम्म, जब कोई व्यक्ति, हाँ, नशे में होता है तो झूमता है, है ना। तो कृष्ण प्रेम के नशे में घू-, झूम रहे हैं और चल रहे हैं तो पता ही नहीं कि कहाँ चल रहे हैं, है ना। और जब होश में आए तो क्या देखा, हाँ, कहाँ पर आ गए, पता चला यहाँ पर आ गए, हाँ। तो झूम रहे थे, हैं। रंधन कार्य को छोड़कर प्रभु ने परम आदर सहित इन्हें नमस्कार किया। रसोई का सब काम छोड़ करके नमस्कार किया। हम्म, ये जो है शिष्टाचार, हम्म, गुरुदेव, हम्म, आए हैं, है ना। नमस्कार किया, आसन पर बिठाया, इनको आसन पर बिठाया। तबे महाप्रभु कथो क्षणे सुस्त हैया, रंधन करिते प्रभु बसिलेन गिया। रंधन संपूर्ण हैरा हे नई समय, आइलेन Srila Isvara Puri महाशय। प्रेम जोगे कृष्ण नाम बलिते बलिते, आइलेन मत्य प्राय ढूलिते ढूलिते। हंसते हुए ईश्वरपुरी बोले, अब हंसते हुए क्या बोले, पंडित निमाई कैसे सुंदर समय पर मैं आ पहुंचा हूँ, मेरा कितना सौभाग्य है। <laughs> ईश्वरपुरी बोले, हैं, कैसे सुंदर समय पर मैं आ पहुंचा हूँ। हाँ, तो प्रभु ने कहा मेरे भाग्य ही उदय हुए हैं। भगवान अपने को जो है, हाँ, नीचा, हाँ, बनाते हैं। मेरे भाग्य उदित हुए हैं, आप आए, मेरा भाग्य उदय हुआ। हाँ, तो ये नहीं सोचे कि अरे अभी मैंने खाया, अपने लिए बनाया, आ गए खाने के लिए। <laughs> तो कोई व्यक्ति ऐसे सोचेगा अपने लिए बनाया था मैंने, अब तो खिलाना पड़ेगा, हैं। तो एक भार जो है बड़ा भार लग गया कि कहाँ से आ गए हैं, अब तो हाँ ऊपर से तो कहते खाओ खाओ, ये अंदर से सोचते ये कहाँ से आ गए। <laughs> <laughs> ऐसा नहीं है। श्री चैतन्य जो है क्या कहते हैं, मेरे भाग ही तो उदय हुए हैं, आप आज यहाँ ही भिक्षा स्वीकार कीजिए, ये भिक्षा आप स्वीकार कीजिए। हंसकर श्री पुरी ने कहा, आप क्या खाओगे? प्रभु ने कहा, मैं भात अभी बना लेता हूँ, हम्म, मैं भी बना लेता हूँ भात। हैं? श्री पुरी ने कहा, और किस लिए हैं, रंधन करते हो, जो अन्न तैयार है उसके दो भाग कर लेते हैं, दो हि-, इसी के दो हिस्से कर लेते हैं, एक हिस्सा मैं खाऊं, एक हिस्सा आप ना। हंसकर महाप्रभु बोले, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो जितना व्यंजन तैयार हुआ है सब आप ही भोग लगाइए। अगर आप मेरे प्रसन्न, पूरा ये पूरा आपका है, हैं? आप ही भोग लगाइए। हाँ, थोड़ा सा मैं अभी बना लेता हूँ, आप कुछ भी संकोच ना करिए। हम्म, भगवान कह रहे नहीं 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 नहीं, ये सब आपका है, हैं? इस तरह से भगवान कह रहे हैं। <clears throat> प्रभु बोले जब हैले भागे रे उदय, ए अन्न भिक्षा आज कर महाशय। हासिया बोले न प्रभु तुम की खाइबे, प्रभु बोले आमे अन्न रांधी बांगलावे। पुरी बोले की कार्य करीबे आर पाक, जे अन्न अछय ताई कर दुई भाग। हासिया बोले न प्रभु यदि आमा चाहो, जे अन्न हैया छे ता तुम सब खाओ। तो महाप्रभु ने अपना पूरा भात पुरी को दे दिया और अपने लिए कुछ अन्न प्रसन्नचित्त होकर बनाने लगे। तो प्रसन्नचित्त से बना रहे हैं, बहुत प्रसन्न होकर के बना रहे हैं, भार समझ के नहीं बना रहे कि अब दोबारा मुझे बनाना पड़ रहा है, ऐसा नहीं है। प्रसन्नचित्त होकर के अपने लिए बनाने लगे। ऐसी कृपा थी महाप्रभु की ईश्वरपुरी के प्रति। हम्म। और ईश्वरपुरी भी कृष्ण के अतिरिक्त, अतिरिक्त इन्हें और कुछ जानते मानते नहीं थे, हम्म, कि कृष्ण ही लीला कर रहे हैं, हाँ? और आप मुझे जो है, हाँ, अपने से ज़्यादा आदर दे रहे हैं, ये इनकी अपनी लीला है, हाँ? तो मैं कैसे विरोध कर सकता हूँ? हम्म? ईश्वरपुरी भी सेवा के भाव में है, हाँ? सेवक के भाव में है कि अगर ये मुझे अपना गुरु बनाए तो सेवक को गुरु बनना पड़ेगा, हम्म? क्योंकि ये, हाँ, मेरे स्वामी हैं और इनकी इच्छा है कि मुझे अपना गुरु बनाए, तो मैं भी, मेरी सेवा यही है कि मैं इनका गुरु बनूं। हम्म? तो ईश्वरपुरी के अंदर यही भाव, इसी भाव में ईश्वरपुरी जो है रहते हैं। हम्म। और प्रभु अपने हाथों से इन्हें भोजन परोसने लगे। अब जो खुद बनाने का काम था उसको छोड़ना पड़ा, क्योंकि अब इनको भोजन करा रहे हैं तो भोजन अपने हाथ से थोड़ी निकालेंगे, हैं? तो भोजन निकाल के परोसने लगे भगवान, हैं? नहीं तो संकोच करेंगे खाने में, है ना। तो इसलिए उनका संकोच दूर करने के लिए भगवान स्वयं अपना जो है, जो बनाया था वो पूरी को परोसने लगे, हम्म? और परोसने लगे, जितना खाएं फिर और दें और दें, इस ये तरीका ही होता है। ऐसे नहीं कि जितना खाना है एक बार निकाल लो, हम्म? ऐसा नहीं है। सेवा तो परोसने की जो विधि है वो यही होती है कि थोड़ा दिया फिर खाया, फिर थोड़ा दिया, फिर थोड़ा दिया, है ना। हाँ, कोई संकोच ना हो इस तरह से। तो भगवान जो है, हाँ, ईश्वरपुरी को भोजन परोस रहे हैं, है ना।
बड़ी सावधानी से, ये नहीं कि इधर उधर ध्यान चला गया, अब ये खा लिया है, अब वो सोच रहे हैं कि मैं कैसे मांगूं, तो वो तो मांगेंगे नहीं, हैं, और फिर जो है अपना हाथ धो लेंगे, हैं, ठीक है नहीं। हम्म, तो परोसने का तरीका ये होता है कि खुद ही जो है उनको देना है, बिना मांगे देना है। वो जब मना करें हम्म, तब आप जो है मतलब उनको देना बंद करो। लेकिन ये नहीं है कि हाँ हम्म, आप इधर उधर चले गए तो अपना जो है वो संकोच के कारण कुछ मांगेंगे नहीं तो अपना उठ जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। तो भगवान जो है ईश्वरपुरी को भोजन परोस रहे हैं। तो इस समय क्या हुआ, लक्ष्मी जी को अवसर मिला, बड़ा बड़ा अच्छा अवसर मिला भगवान की सेवा करने का। <laughs> कि भगवान अपने गुरु की सेवा में लगे हैं, भोजन परोस रहे हैं, तो अपने लिए भोजन कैसे बनाएंगे। तो लक्ष्मी जी को अवसर मिल गया भगवान के लिए भोजन बनाने का। तो अलक्षित भाव से लक्ष्मी जी गुप्त रूप में दिखाई नहीं पड़ी, या लक्ष्मी जी ने भोजन तैयार कर दिया भगवान का। हम्म? हरि बोल। <laughs> उस समय अलक्षित रूप से लक्ष्मी जी आकर महाप्रभु के लिए भोजन तैयार कर दिया। ईश्वरपुरी को भोजन कराने के बाद प्रभु ने आनंद पूर्वक भोजन किया। हरि बोल, हरि बोल। हम्म। श्रीहस्ते आपने प्रभु करे परिवेशन, पर आनंद सुखे पूरी करे ने भोजन। सही क्षणे रमा देवी अति अलक्षिते, प्रभु रे निमित्ते अन्न रांधिला त्वरिते। ईश्वरपुरी के साथ महाप्रभु की इस भोजन कथा का जो श्रवण करते हैं, हम्म? श्रवण कर रहे हैं आप लोग, हैं? तो ईश्वरपुरी के हाँ, साथ महाप्रभु की इस भोजन कथा का जो श्रवण करते हैं उन्हें कृष्ण प्रेम धन की प्राप्ति होती है। <laughs> तब ईश्वरपुरी के शरीर पर महाप्रभु ने अपने हाथों से चंदन आदि लगाया, चंदन का लेप, हम्म, भोजन के बाद चंदन है। तब भोजन हम्म, मतलब जब तृप्त हो जाए कोई व्यक्ति तब चंदन का लेप सुहाता है। और कोई व्यक्ति भूखा है और आप चंदन का लेप करें तो क्या कर रहे हैं, हैं? भूखे को जो है अच्छा नहीं था। आप फूलों से पूजा कर रहे हैं, आरती कर रहे हैं, चमर कर रहे हैं, कहते हैं क्या कर रहे हो। <laughs> इसलिए पहले भोग अर्पण होता है ना, उसके बाद पुष्पांजलि होती है, है ना। हाँ, ऐसा नहीं है कि पहले पुष्पांजलि करें, हम्म? पहले तृप्त हो जाए भोजन करके तब जो है चंदन है, फूल है, माला है, तब अच्छा लगता है। हाँ, हम कोई भूखा है माला पहना, माला पहनाते जा रहे, माला पहनाते जा रहे हैं, वो कहेगा कि क्या और भार डालते जा रहे हैं मेरे ऊपर, मैं पहले से कमज़ोर हूँ और भार डाल रहे हो मेरे ऊपर, है ना। तो उसके बाद जो है चंदन का लेप किया। महाप्रभु की जितनी प्रीति पुरी के प्रति थी उसका भला कौन वर्णन कर सकता है। कितना प्रेम है श्री चैतन्य का, कितने प्रेम है ईश्वरपुरी के प्रति, कौन वर्णन कर सकता है। हम्म। तबे प्रभु ईश्वर पुरी रे सर्व अंगे, आपने श्री हस्ते लेपी लेने दिव्य गंधे। जत प्रीति ईश्वरे रे ईश्वर पुरी रे, ताहा वर्णिवारे कौन जन शक्ति धरे।
ईश्वर की ईश्वरपुरी के प्रति कितनी प्रीति है। ईश्वर यानी चैतन्य महाप्रभु, तो ईश्वर की प्रीति ईश्वरपुरी के प्रति जितनी है उसका वर्णन कौन कर सकता है। श्री चैतन्य देव ने ईश्वरपुरी के जन्म स्थान को जब देखा था, हम्म, ये आगे की घटना है जो यहाँ इन्होंने डाल दी है, वो बताने के लिए कि कितना प्रेम है ईश्वरपुरी के प्रति, कि अभी तो संन्यास नहीं लिया, संन्यास तो बाद में लेंगे, है ना, और संन्यास लेने के बाद फिर कभी जाएंगे कुमारहट्ट, तो वो घटना जो है अभी बता रहे हैं वृंदावन दास ठाकुर कि जब वो ऐसा करेंगे, कुमारहट्ट में जब जाएंगे श्री चैतन्य, तो उस समय क्या करेंगे, या उन्होंने क्या किया था, हम्म? क्या किया था? हाँ, उस कुमारहट्ट स्थान को देखा तो प्रभु ने कहा मैं कुमारहट्ट को नमस्कार करता हूँ। और समय ईश्वरपुरी तो नहीं है कुमारहट्ट में, क्योंकि जन्म स्थान में जो सन्यासी होता है फिर अपने जन्म स्थान में नहीं जाता है ना, तो ईश्वरपुरी तो जन्म स्थान में अब है ही नहीं। लेकिन जब श्री चैतन्य संन्यास लेकर के ईश्वरपुरी के जन्म स्थान कुमारहट्ट में गए तो क्या बोले, मैं कुमारहट्ट को नमस्कार करता हूँ जहाँ ईश्वरपुरी ने अवतार ग्रहण किया है। उस गांव को देखकर ईश्वरपुरी ईश्वरपुरी कहते हुए महाप्रभु बहुत रोए। हम्म? और जन्म स्थान को देख करके ईश्वरपुरी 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 ऐसा कह करके भगवान बहुत रोए और कोई शब्द मुंह से नहीं निकल रहा था, केवल ईश्वरपुरी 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 बस केवल यही बोलते हैं और कुछ उनके मुंह से शब्द ही निकल नहीं निकल रहा है और रोते हैं भगवान। और उस स्थान की रज लेकर, रज मतलब धूल, उस स्थान की रज लेकर अपने बहिर्वास के एक कोने में बांध ली। बहिर्वास सन्यासी का एक चादर होता है ना, उसके कोने में बांध ली, जेब तो है नहीं सन्यासी की, है ना, तो बहिर्वास के कोने में धूल बांध ली है। और क्या कहा, और ये कहा, ईश्वरपुरी के जन्म स्थान की ये रज मेरे जीवन प्राण है। ऐसी प्रीति महाप्रभु की ईश्वरपुरी के, के प्रति थी। श्री भगवान अपने भक्तों का मान सम्मान बढ़ाने की शक्ति रखते हैं। तो भगवान की शक्ति है कि अपने भक्त का इतना सम्मान जो है बढ़ा देते हैं, इतना बड़ा जो है अपने भक्त को कर देते हैं। हम्म। प्रभु बोले कुमार हटे रे नमस्कार, श्री ईश्वर पुरी रे जे ग्रामे अवतार। कांदिले न बिस्तर चैतन्य से स्थाने, आर शब्द किछु नहीं ईश्वर पुरी बिने। से स्थानेर मृतिका आपने प्रभु तोली, लई लेने बहिर्वा से बांधी एक झूली। महाप्रभु ने कहा जो मैं गया के दर्शन करने आया, अब यहाँ पर आ गए इसी घटना में, अभी सन्यासी थोड़े हैं, है ना, अभी ईश्वरपुरी से क्या कह रहे हैं कि जो मैं गया के दर्शन करने आया वो यात्रा सफल हो गई, क्योंकि यहाँ मुझे ईश्वरपुरी के दर्शन हो गए। दूसरे दिन एकांत में जाकर महाप्रभु ने श्री पुरी जी से मंत्र दीक्षा की मधुर वाणी में प्रार्थना की कि आप मुझे मंत्र दीक्षा दीजिए। हम्म?
श्री पुरी ने कहा, निमाई, मंत्र दीक्षा की क्या बात, मैं अपने प्राण तक भी आपको समर्पण करने के लिए तैयार हूँ। ईश्वरपुरी क्या कहते हैं, आप मुझसे मंत्र दीक्षा ले रहे हैं, हाँ? मैं अपने प्राण भी देने के लिए तैयार हूँ, आप जो भी तो, तो उनकी भावना ये नहीं कि मैं गुरु हूँ, उनकी भावना सेवा की है, हैं? कि आप तो मेरे स्वामी हैं और आप मुझे गुरु बनाना चाहते तो मेरी यही सेवा है कि मैं आपका गुरु बन जाऊं। आप जो है अगर मंत्र दीक्षा मुझसे मांग रहे हो तो मेरी सेवा यही है कि मैं आपको मंत्र दीक्षा दूं, हैं? क्योंकि मैं तो अपने प्राण भी देने के लिए तैयार हूँ। आप मेरे प्राणों से भी ज़्यादा, हाँ, प्रिय हैं, आप मेरे प्राणों के स्वामी हैं। हम्म, मैं तो अपने प्राण भी देने के लिए तैयार हूँ, तो मंत्र दीक्षा की क्या बात, मैं अपने प्राण भी देने के लिए तैयार हूँ। ईश्वरपुरी इस भावना से कह रहे हैं। हम्म। तब श्री गौर कृष्ण ने पुरी से दशाक्षर गोपाल मंत्र की दीक्षा ग्रहण की, क्योंकि आप जगत के शिक्षा गुरु हैं। तब दीक्षा ग्रहण करने के बाद प्रभु ने पुरी जी की प्रदक्षिणा की और प्रभु ने कहा, मैं अपना शरीर आपको समर्पण, मैंने अपना शरीर आपको समर्पण कर दिया है, आप मुझ पर ऐसी कृपा कीजिए कि मैं कृष्ण प्रेम के सागर में डूब जाऊं। हम्म, तो इस तरह से उन्होंने मतलब आदान प्रदान किया, लेना देना। हाँ, तो गुरु से जो है लेना देना क्या होता है, यही होता है। हाँ, तो दीक्षा के समय शिष्य शरीर अर्पण करता है अपने गुरु को, है ना, और गुरु से क्या लेता है, हाँ, कृष्ण प्रेम का समुद्र, कृष्ण प्रेम का समुद्र, हाँ, प्राप्त करता है, है ना। तो भगवान जो है इस प्रकार से आचरण करते हैं। तबे तान स्थान शिक्षा गुरु नारायण करिलेन दशाक्षर मंत्रे रे ग्रहण। तबे प्रभु प्रदक्षिण करिया पुरी रे, प्रभु बोले देह आमे दिलांग तो मारे। श्री महाप्रभु के वचन सुनकर श्री पुरी ने महाप्रभु को गले लगाकर आलिंगन किया। दोनों के नेत्रों से प्रेमाश्रु धारा निकलकर दोनों के शरीर को नहला रही थी। दोनों एक दूसरे को नहला रहे हैं अपने आंसुओं से। प्रेम में दोनों अस्थिर हो गए। इस प्रकार ईश्वरपुरी पर कृपा कर महाप्रभु गौरहरि कुछ दिन गया में रहे। श्री गौर सुंदर के आत्म प्रकाश करने का समय आ गया था, इसलिए इनमें प्रेम भक्ति का प्रकाश दिन दिन बढ़ने लगा। तो ये चैतन्य महाप्रभु ने ये दिखाया, हाँ, कि जब हम एक वैष्णव से आ, प्राप्त करते हैं, कृपा प्राप्त करते हैं दीक्षा के रूप में, तब फिर हमारा आध्यात्मिक जीवन शुरू होता है। और श्री चैतन्य ने फिर प्रेम का जो है प्रकाश अपना दिन प्रतिदिन बढ़ाया। तो उनका जो प्रेम का जो भाव है कृष्ण के प्रति वो दिन प्रतिदिन बढ़ने लगा, है ना। तो ये दिखाते हैं भगवान जो है ये करके दिखाते हैं, हाँ, सयत प्रमाणम कुरुते लोकस तदनु वर्तते। तो श्रेष्ठ पुरुष जो प्रमाणित कर देता है तो लोग जो है उसी के अनुसार चलते हैं। हम्म।
ईश्वरपुरी से विदा होकर प्रभु श्री गौरांग नवद्वीप में अपने घर लौट आए। नवद्वीपवासी ये सुनकर अति आनंदित हुए। उन्हें ऐसा लगा मानो देह में पुनः प्राणों का संचार हो गया हो। हाँ, तो इस तरह से हमने कुछ चर्चा की। आज बहुत ही पवित्र दिन है ईश्वरपुरी के तिरोभाव का। तो हमने कुछ सुना उनका चरित्र है, और श्री चैतन्य के साथ हाँ, उनका कैसा हाँ, जो है संवाद हुआ, व्यवहार हुआ, तो ये बातें सुनी। बहुत दिव्य हाँ, ये चरित्र है। तो अब आप लोगों की ओर से कोई प्रश्न है, कोई चर्चा? हाँ जी।
हरे कृष्णा। तो कई बार ये लीला सुनाई जाती है कि ये करेक्शन वाली, कि जो निमाई से उन्होंने करेक्शन के लिए बोला, तो जब वो निमाई करेक्शन के लिए उनको सजेस्ट करते हैं तो उस पर वो उस रात विचार करते हैं ईश्वरपुरी, और बाद में बताते नहीं कि जो पहले था वो ही सही था। तो यहाँ पे फिर बाद में निमाई अपना डिफीट स्वीकार करते हैं गुरु से। तो क्या, लेकिन आज के इसमें वर्णन में ये नहीं आया, तो क्या ये कहीं अन्य पाया जाता है या ऐसे ही कुछ?
हाँ, वो देखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने तो पढ़ा इसी से ही पढ़ा है, लेकिन मुझे भी कुछ याद है कि इसी तरह से भी ईश्वरपुरी ने कहा, तो फिर से देखना पड़ेगा। खैर जो भी हो, लेकिन यहाँ पर जो सिद्धांत है वो यही है कि भगवान जो है आ, वैसे तो आ, परास्त करते हैं, जो वैसे घमंडी लोग होते हैं उनको परास्त करते हैं, और शास्त्रार्थ में परास्त करते हैं, लेकिन जहाँ वैष्णव के साथ व्यवहार की बात आती है तो वहाँ पर खुद ही परास्त होना भगवान पसंद करते हैं। और ये जो है एक सिद्धांत है, ये सिद्धांत है कि हमें मतलब ऐसे भक्तों से शास्त्रार्थ नहीं करना चाहिए। अगर उनके बात में कुछ अगर त्रुटि भी निकल आए, है ना, तो सिद्धांत में तो कोई त्रुटि हो नहीं सकती। वैष्णव जो होते हैं तो उनका जो सिद्धांत है वो तो यही है कि हम कृष्ण की शरण लेना है हमें और कृष्ण ही हमारे स्वामी हैं, तो ये तो सिद्धांत है। लेकिन जहाँ तक जो विवरण की बात होती है तो विवरण में आ, कई त्रुटियाँ हो सकती हैं। तो प्रभुपाद ने कहा बुक्स are the basis, कि पुस्तकें आधार हैं। तो पुस्तकों के आधार पर हम मतलब बोलते हैं, पढ़ते हैं, सुनाते हैं पुस्तकों के आधार पर। तो कई बात कई बार याद नहीं आता, या प्रभुपाद के भी श्लोक में कभी कभी गलतियाँ हो जाती थी, कभी प्रभुपाद को श्लोक याद नहीं आता तो उनके शिष्य उनको याद दिलाते। तो ये चीज़ जो है मतलब वो नहीं है कि भाई ये ये कमी हम देखें कि ये आपके अंदर कमी है, है? तो पुस्तकों में पहले से लिखा हुआ है, अगर मैंने कुछ बोला और कुछ उसमें कमी रह गई तो आप उसको सुधार सकते हैं, या ना सुधारें तो आप अपने आप में सुधारने की ऐसा है।
तो इसमें मतलब वो नहीं है कि इसमें हम चुनौती दें कि नहीं ये आपने क्यों गलत बोला, ऐसा क्यों गलत बोला, ये तो लिखा ऐसा है, ये तो ऐसा लिखा है, है ना। तो जो कथा का विवरण है उसमें बहुत सी हाँ, कमियां हो जाती हैं वर्णन करने में। तो हमें जो है वो हमें शास्त्रीय आधार हैं, पुस्तकें आधार हैं, इन आधार पर हम जो है उसको मान सकते हैं और आवश्यकता है तो उनको बता सकते हैं, हैं कि ऐसा है, आपने ऐसा कहा, ऐसा है। लेकिन वो इस बात पर जो है मतलब ये नहीं सोचना चाहिए भाई मैंने इनको बता दिया और मैं ज़्यादा हाँ मतलब आगे बढ़ गया इनसे, तो ये चीज़ नहीं है। हाँ, हम आगे नहीं बढ़ जाते इस तरह से, लेकिन जितना अधिक है सब पुस्तकें पर आधारित हम जो है उस चीज़ को ग्रहण करें, ठीक है ना।
एक प्रश्न पे सिंपल से जानकारी, एक गया का क्या अर्थ होता है?
एक सेकेंड, हाँ, गया का अर्थ वो विचार करना पड़ेगा, अभी हमने विचार नहीं किया गया का अर्थ क्या है।
गया का अर्थ क्या?
<laughs> गया का मतलब मैं गया, मैं गया गया, तो गया का अर्थ तो गया होता है। लेकिन गए, हाँ अब याद आ गया, गए नाम का एक जो है असुर है, गए नाम का एक असुर था और वो भगवान का भक्त भी था। तो वहाँ पर गए नाम के असुर का जो है वो शरीर भी है, हैं? तो उसके शरीर में ही जो है फिर ब्रह्मा जी ने यज्ञ किया था, पूजन किया था। कुछ इस तरह की घटना है कि उसने कहा था कि मेरे शरीर में ही मतलब भगवान की पूजा हो, तो वो जो है उसका शरीर वहाँ पर है, उसके शरीर पर ही जो है गया जो नगरी है वो बसी हुई है, ठीक है। हाँ, तो कुछ ऐसे ही उसने तपस्या की थी इसके लिए। हाँ, हालांकि असुर था लेकिन तो भी उसकी भावना भक्ति की भावना थी, गए नाम का असुर की। और कोई किसी का प्रश्न है? हाँ, इनको दीजिए। हाँ बोलिए।
प्रभु जी, आज आपने भी पूरे प्रवचन में दो तीन बार जिक्र किया कि इसको, इस कथा को सुनने से कृष्ण प्रेम की प्राप्ति होती है। भागवतम में सुखदेव गोस्वामी ने हर एक कथा के अंत में लिखा है कि इस कथा का श्रवण करने से ये लाभ होता है, ये लाभ होता है। बट जैसे आज आपने बताया कि कृष्ण प्रेम प्राप्त होता है, बट हमें कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिलता है। क्या कलयुग के प्रो
हम्म, इसका देखिए, इसका जो है अर्थ ये समझना चाहिए कि जैसे कोई दवाई है, है ना, तो उसके लिए कहा जाता है कि भाई ये डायबिटीज़ की दवाई है, ये डायबिटीज़, इससे दवाई डायबिटीज़ दूर होती है। लेकिन अब कितने बार दवाई लेनी है, कितने दिन दवाई लेनी है, ये तो नहीं बताया गया ना। तो आपने सुना है, है ना, तो इसको आप हमेशा स्मरण रखिए। भगवान कहते हैं जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामेति सुहृदम। मेरे जन्म कर्म दिव्य हैं, जो तत्व से जान लेता है तो वो फिर जन्म और कर्म के बंधन छूट जाता है, मेरे धाम में आता है। तो तत्व से जानने का फिर मतलब क्या है कि आप फिर इसके सिवा और कुछ हाँ, बातें सोचें ही नहीं। आपके दिमाग में जब ये तत्व मालूम हो जाएगा तो आप इसी का ही फिर हाँ, हमेशा वर्णन करेंगे, इसी को ही सुनेंगे। तो तत्व से जानने का ये मतलब है। ये थोड़ी भाई मैंने तो जान लिया अब मैं तो मुक्त हो जाऊंगा, लेकिन संसारी हाँ, बातों का आप जो है विचार करते हैं, संसार में आसक्ति बनी हुई है। तो फिर तो यह है कि आसक्ति, संसार की आसक्ति घटना चाहिए और भगवान के जन्म कर्म में आसक्ति बढ़नी चाहिए। इसका मतलब ये है, है ना। तो हम जब कहते हैं तो हर्ष जरूर, हाँ मतलब हाँ, हमें होना चाहिए, हर्ष जरूर होना चाहिए कि हाँ हमें कृष्ण प्रेम का जो है एक प्रतिशत, हाँ, आधा प्रतिशत तो मिल ही गया है, क्योंकि कुछ तो इसका है ही है, है ना। एक गोली खाने से कुछ तो लाभ हुआ ही है, लेकिन अब कितनी गोली खानी, कितने बार खानी है, है ना, वो अलग बात। इनको माइक दीजिए, इनको माइक दीजिए।
हरे कृष्णा। फिर भी भगवान तो प्रसन्न होते हैं ऐसी कथा सुनने से। और कई बार ऐसी पुष्टिकरण हुए, बहुत बार। इसमें एक मैं पहले भी बता चुका, शॉर्टकट में बताऊंगा बहुत। तो प्रभु जी कथा पढ़ रहे थे, उसमें ये बात आई थी, जो भी इस कथा को पढ़ता है उसको श्री चैतन्य के चरणों की प्राप्ति होती है। एक बार ये पढ़ रहे थे, तो उसी समय प्रभु जी के कमरे में एक, क्या नाम है शायद, चलो नाम जो भी हो, तो वो लेके आए श्री चैतन्य के चरण। और उसको फिर कई बार पुष्टिकरण हुआ जब मैं प्रूफ रीडिंग किया। एक बार प्रभु जी पढ़ के सुना रहे थे कि जो भी इस कथा को पढ़ता है उसको राधा कृष्ण की प्राप्ति होती है, राधा कृष्ण की, ऐसा ही है कुछ। तो उसी वक्त जो है फोटो, हाँ एक्रेलिक आए थे ना वो पंचतत्व, हाँ जो भी इस कथा को पढ़ता है उसको पंचतत्व और राधा कृष्ण की प्राप्ति होती है।
एक्रिलिक, हाँ।
कथा में जैसे ही प्रभु जी ने पढ़ा, उसी समय प्रभु जी के कमरे को खोल के बीवीटी से दो कर्मचारी आए, कह रहे हमको बीवीटी वालों ने भेजा है आपके पास इसमें कुछ देखने के लिए। उसमें पंचतत्व की जगह पंचत्व लिखा था, वो पूछने के लिए आए थे कि मतलब ये चल सकता है कि नहीं। तो उसी समय जैसे ही प्रभु जी ने पढ़ा कि जो भी इस कथा को पढ़ता है उसको राधा कृष्ण की प्राप्ति होती है और पंचतत्व की प्राप्ति होती है, उसी वक्त ये दोनों एक्रिलिक लिखा है, पंचतत्व का एक्रिलिक।
राधा कृष्ण का एक्रिलिक और पंचतत्व का एक्रिलिक, हाँ उसी समय आए जब मैंने पढ़ के सुनाया।
मतलब कई बार ऐसे पुष्टिकरण होता है, इसमें कोई प्रश्न,
अरे वो
इसमें कोई भी प्रश्न नहीं है। अब हमारी कमी हो सकती है जो भी है, कथा में जो आशीर्वचन दिए जा रहे हैं उसमें कभी भी ऐसे दिन प्रभु ने बोला अगर कोई भी इन संबंध में अगर सोचता नरक में जा सकता है वो व्यक्ति। जो आशीर्वचन है इसमें वो है ही पक्का, इसमें कुछ भी वो नहीं। कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, आप उस रास्ते पे चलते रहिए,
हाँ, आपको मतलब बीज प्राप्त हो गया है, लेकिन इसको आप जो है अब अपने हृदय में उसको जो है बोइए, सिंचित करिए और फिर जो है फलीभूत होगा।
ये तो पक्का है हंड्रेड परसेंट।
ठीक है ना, बीज तो प्राप्त हो गया ना आपको। धन्यवाद।
हरे कृष्ण।
Srila Isvara Puri तिरुभाव तिथि महामहोत्सव की, श्रीला प्रभुपाद की, राधा पार्थसारथी ललिता विशाखा की, गौर निताई की, सीताराम लक्ष्मण हनुमान की।